Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. जो पिछला लेक्चर हमने वेग समय ग्राफ पर बनाया था वो तकनीकी कारणों से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था, तो एक बार फिर से हम इस लेक्चर को शूट कर रहे हैं। तो आज का टॉपिक स्टार्ट जो करने वाले हैं उसका नाम है वेग समय ग्राफ। देखिए कैसे ये वेग समय ग्राफ क्या समझेंगे। देखिए एक अक्ष में आपने वेग ले लिया है और दूसरे अक्ष में आपने समय ले लिया है, तो ये जो ग्राफ होता है ये वेग समय ग्राफ कहलाता है। ओके, अब आपने यहाँ पे एक टिपिकल, ये देखिए ये लाइन आपने बना दी है, ये वेग समय ग्राफ है। मान लीजिए पॉइंट टू टी वन पर वेग कितना है, वी वन है, और पॉइंट टी टू पर वेग कितना है अपना, वी टू है। ओके, पॉइंट टी टू पर वेग कितना है, वी टू, ये देखिए। ओके, तो यदि मैं इधर से लेकर के इधर के बीच में एक लाइन देखिए, सबसे पहले ये वी वन है और ये अपने पास में क्या है, ये यहाँ तक ये हाइट वी टू गई हुई है। ओके, मतलब यहाँ तक की हाइट कितनी है, वी वन है, और यहाँ तक की हाइट कितनी है, वी टू है। और दोनों के बीच का जो टाइम का गैप है वो मैं इस लाइन से दिखा सकता हूँ। मैं ये समझिए कि मैं रेड पेन का यूज़ कर रहा हूँ, तो आपको जो नई चीज़ें दिखाई जाएंगी वो रेड पेन, इनफैक्ट वो पिंक पेन से मैं आपको दिखा रहा हूँ। थोड़ा मैंने बोल्ड पेन लिया जिससे कि आपको दिखाई दे। तो जो नया टाइम हो गया that is equal, time gap कितना हो गया, T two minus T one, इसी को हम क्या बोलते हैं, डेल्टा टी बोलते हैं। और ये जो आपके पास दिख रहा है ये वाली चीज़, what is this, this is V two minus V one, ये आपके पास क्या है, V two minus V one, that is equals to delta V. Okay, अब देखिए आपको दिख क्या रहा है, यहाँ पर क्या चीज़ आपको विजुलाइज हो रही है। यहाँ पर जो चीज़ विजुलाइज हो रही है, देखिए समय के साथ जो है वेग बढ़ रहा है, मतलब टाइम के साथ जो है जो वेग है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। टाइम के साथ वेग है बढ़ रहा है, तो समय के सापेक्ष वेग में बदलाव हुई क्या कहलाता है, त्वरण कहलाता है। समय के सापेक्ष याद रखिएगा कि समय के सापेक्ष वेग में जो बदलाव होता है उसको हम त्वरण बोलते हैं। तो acceleration is equal to delta V by delta T. So क्या हो जाएगा, delta V, V two minus V one upon T two minus T one. So A is equal to V two minus V one upon T two minus T one. V two minus V one कितना है, डेल्टा वी, और T two minus T one कितना है, delta T. Okay, so delta V by delta T that is equals to tan theta. देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पर ये लंब बटे आधार का कॉम्बिनेशन बन रहा है, इसलिए क्या बनेगा, टेन थीटा। मतलब जो त्वरण होता है, जो एक्सेलेरेशन होता है वो क्या होता है, वो वी टी ग्राफ का प्रवणता होता है, क्योंकि टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा मतलब प्रवणता होता है। तो वी टी ग्राफ की प्रवणता को क्या बोलते हैं हम, त्वरण बोलते हैं। तो वी टी ग्राफ की प्रवणता को हम क्या बोलते हैं, त्वरण बोलते हैं। तो अगर आपका, जैसे ये ग्राफ देख लीजिए, इस ग्राफ में आपका थीटा नियत है, चाहे आप इस बिंदु पर निकालें थीटा है, चाहे यहाँ पर आप निकालें थीटा, यहाँ पे थीटा, हर जगह थीटा नियत है। तो अगर थीटा नियत होगा तो टेन थीटा भी नियत होगा, और टेन थीटा अगर नियत होगा तो आपका त्वरण भी क्या होगा, नियत होगा। आपका जो त्वरण होगा वो भी क्या होगा, नियत होगा।
सो ये <clears throat> आपका वीटी ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है, ओके। ये थीटा कोण नियत है, इसमें हर जगह थीटा नियत है, इसलिए ये कैसा त्वरण है आप यहाँ पर कह सकते हैं। ये जो ग्राफ है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यह एक समान त्वरण को रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन, मतलब यहाँ पर त्वरण समान है। याद रखिएगा वीटी ग्राफ में वेग तो बदल रहा है मगर वेग एक समान रेट से बदल रहा है, तो यहाँ पर त्वरण जो है वो समान है। <clears throat> चलिए अगला पढ़ते हैं वीटी ग्राफ का उपयोग क्या है। तो याद रखिएगा जी वेग समय ग्राफ का जो समाकलन होता है, वेग समय ग्राफ का समाकलन, समाकलन कह लो, और समाकलन का गणितीय मतलब क्या होता है, समाकलन का ज्यामितीय अर्थ होता है, समाकलन का अर्थ होता है क्षेत्रफल। तो जैसे ये अपने पास वेग है, देखिए वेग समय ग्राफ दिया गया है, ये v है, ओके, और ये t है, तो ये वेग समय ग्राफ है। समय t1 पर वेग कितना था, v1 था, और समय t2 पर वेग कितना हो गया है, v2 हो गया। समय t2 पर वेग कितना हो गया, v2 हो गया। यस, तो ये जो vt ग्राफ आपको देगा, ये आपको क्या देगा, vt ग्राफ का क्षेत्रफल जो आपको देगा, vt ग्राफ का क्षेत्रफल आपको देगा क्या, विस्थापन देता है। क्या देता है, विस्थापन। और विस्थापन कितना होता है, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति, इसी को हम लोग डेल्टा एक्स भी बोलते हैं। कैसे दे देगा देखिए, हम जानते हैं v equal to D S by D T, तो v D T is equal to D S हो गया। इंटीग्रेट कर दीजिए दोनों तरफ, समाकलन करने पर टी वन से लेकर T two D V D T और एक्स वन से लेकर एक्स टू कितना हो जाएगा, डी एस हो जाएगा। और यदि इसको हम, तो ये क्या है, ये है क्षेत्रफल, क्योंकि अब समाकलन क्या देता है, वेग समय अक्ष का क्षेत्रफल, मतलब समय अक्ष के साथ बनाया गया क्षेत्रफल, या इसी को बोल सकते हैं वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल बराबर क्या हो गया, विस्थापन, बराबर क्या हो गया, विस्थापन। इसी को डेल्टा एक्स बोलते हैं, इसी को विस्थापन बोलते हैं। तो जो वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल होता है वो क्या देता है आपको, विस्थापन देता है। अब आइए देखते हैं एक एग्जाम्पल से। ये आपके सामने वेग समय ग्राफ दिया गया है। यदि आपके पास ये एक वेग समय ग्राफ इस तरीके से है, ओके, तो इसका जो क्षेत्रफल लोगे आप क्या देगा, विस्थापन लेगा। मगर याद रखना कि अगर वेग समय ग्राफ का आप क्षेत्रफल निकाल रहे हो, अगर ऊपर का क्षेत्रफल धनात्मक ले रहे हो और नीचे का क्षेत्रफल आप क्या ले रहे हो, ये देखो ऋणात्मक बना हुआ है, तो आपको क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल जो आपको मिलेगा क्या मिलेगा, वो विस्थापन मिलेगा। कुल क्षेत्रफल आपको क्या मिलेगा, विस्थापन मिलेगा। कुल क्षेत्रफल आपको क्या मिलेगा, विस्थापन मिलेगा, अगर ऐसे सिचुएशन है तो। परंतु यदि आपने ऊपर का क्षेत्रफल भी आपने धनात्मक लिया और नीचे का क्षेत्रफल भी आपने धनात्मक लिया है, ओके, तो अगर आपने ऊपर का क्षेत्रफल भी धनात्मक लिया है, नीचे का क्षेत्रफल भी धनात्मक लिया है, तो जो कुल क्षेत्रफल आपको मिलेगा वो क्या मिलेगा, आपको दूरी मिलेगी। जो क्षेत्रफल मिलेगा आपको क्या मिलेगी, दूरी मिलेगी, ठीक है ना। तो अगर आप धन और ऋण चिन्हों का उपयोग करते हैं, प्लस और माइनस का आप मतलब जैसे देख करके उपयोग करते हैं प्लस और माइनस का, तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, तो आपको प्लस और माइनस का चिन्ह का उपयोग करने पर आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा विस्थापन। और यदि आप केवल प्लस प्लस साइन यूज़ करते हैं क्षेत्रफल के लिए, आपको क्या मिलेगी, दूरी मिलेगी। चलिए अब देखिए अगला नोट यहाँ पर नोट कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि समाकलन विधि का उपयोग दूरी निकालने के लिए ना करें, नहीं तो उत्तर गलत आ सकता है। देखिए उत्तर गलत आ सकता है, मैंने लिखा है, आएगा नहीं, आ सकता है। समाकलन जो होता है वो क्या होता है, वो चिन्ह के साथ आपको वैल्यू दिया करता है। मतलब समाकलन होता तो क्षेत्रफल भी ही है, बट ऊपर का क्षेत्रफल धनात्मक देता है और नीचे का क्षेत्रफल ऋणात्मक लेता है। तो यदि आपने ये सोचा कि दूरी निकालने के लिए हम कर दें टी वन से लेके T two V D T, तो देखिए ऊपर का धनात्मक एरिया आएगा और नीचे का ऋणात्मक, जो कि कैंसिल होकर के आपको क्या दे देगा, जीरो दे देगा। और आपको पता है ये विस्थापन है, ये दूरी नहीं है। इसलिए याद रखिएगा कि समाकलन का सूत्र जो होता है, क्या सूत्र समाकलन का, वी डी टी का क्षेत्र यू जो है वी डी टी, इस सूत्र का उपयोग कभी भी दूरी निकालने के लिए ना करें। ये सूत्र जो है किसके लिए इस्तेमाल होगा, ये सूत्र होगा विस्थापन के लिए। अगर आप विस्थापन के लिए इस्तेमाल करेंगे तब तक ये सही है। चलिए आइए देख लेते हैं कि एग्जाम्पल, यहाँ पर बढ़िया से एग्जाम्पल मैंने करा रखा है। उदाहरण, आपके पास एक फलन दिया गया है, वेग equal to two T minus ten है, तो टी इक्वल टू टेन तक चली गई दूरी ज्ञात कीजिए। किस विधि से, समाकलन विधि से, है ना। चलो एक एक काम करो, यहाँ समाकलन विधि मत लिखो, आपने ये समझो चली गई दूरी ज्ञात कीजिए। चलिए तो दूरी अपन ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्या करता हूँ, मैं ये मान के चलता हूँ कि मैं समाकलन से निकालना चाहता हूँ। तो ये देखिए वी टी फलन का समाकलन बराबर दूरी, आप ये समझ के काम करते हैं, बट एक्चुअली दूरी होता नहीं, अभी आपको पता चल जाएगा कि दूरी गलत है, सही क्या है, विस्थापन। तो हम क्या निकाल रहे हैं, वी टी फलन का समाकलन, यानी कि integration V T D T, और कितने सेकंड में, दस सेकंड में। तो स्टार्टिंग कहाँ से, जीरो से लेके दस तक। तो ये देखिए, ये आपने समाकलन का निशान बनाया, यहाँ पर डी टी लगाया, ओके, और यहाँ पर क्या रख दिया, टू टी माइनस टेन, फलन है कितना, two T minus ten, zero से लेकर टेन। इसको हल कर लीजिए आप, इसको हल करने पर आपके पास में कितना आएगा, देखिए जीरो आ गया, कितना आ गया, जीरो। तो ये क्या हो सकता है, दूरी तो जीरो हो नहीं सकती, इसका मतलब ये क्या है, विस्थापन है। इसका मतलब क्या है, ये विस्थापन है। तो जो विस्थापन आएगा वो किसके इक्वल आएगा, जीरो के इक्वल आएगा। ओके, अब बात करते हैं दूरी की। तो दूरी के लिए आपको मैंने बताया था ग्राफ बनाना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का ग्राफ जाएगा, ये टी इक्वल टू जीरो पर जो आपके पास v की वैल्यू आएगी कितनी आएगी, minus ten, okay, and t equals to two ten जा ट्वेंटी, टेन पर जो v की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, प्लस टेन आएगी। तो ये देखिए मैंने इस तरीके का ग्राफ बना दिया है। और t इक्वल टू फाइव पर वेलोसिटी क्या हो रही है, जीरो हो रही है, मतलब ग्राफ का आधा हिस्सा नीचे की तरफ है और आधा हिस्सा ऊपर की तरफ है। ये देखिए नीचे वाला हिस्सा है और ग्राफ का आधा हिस्सा जो है ऊपर की तरफ है। तो यदि हम इसका कुल क्षेत्रफल निकाल लें ए वन ए टू लेकर के, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो देखिए नीचे का क्षेत्रफल मैंने निकाला तो एक बटे दो, आधार कितना है पाँच है, ऊंचाई कितनी है दस, तो निकल गया पच्चीस, ऊपर का भी कितना आ गया पच्चीस। अगर आपको दूरी निकालना है तो कुछ इस तरीके से कर दीजिए, दोनों दूरियों को जोड़ दीजिए तो करेक्ट आंसर इसका कितना आ जाएगा? दूरी ऊपर की भी 25 है और नीचे की भी कितनी है? माइनस पच्चीस तो है, क्योंकि विस्थापन माइनस पच्चीस देता है। ओके, यदि आप विस्थापन की बात करेंगे तो नीचे की दूरी माइनस पच्चीस, ऊपर की दूरी प्लस पच्चीस। तो आंसर, सॉरी सॉरी मैं, मैं दूरी बोल गया, नीचे की विस्थापन माइनस पच्चीस, ऊपर का विस्थापन प्लस पच्चीस, तो कुल कितना हो गया? जीरो हो चुका है। कुल कितना हो गया? जीरो हो चुका है। कुल विस्थापन आपका जीरो हो चुका है, ठीक है ना। बट यदि आप दूरी की बात करेंगे तो 25 ऊपर का 25 नीचे का, टोटल कितना हो गया? 50 हो गया। अब आइए एक बेहतरीन क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन आपको काफ़ी सारी नॉलेज दे करके जाएगा। ये देखिए, कह रहा क्वेश्चन क्या है, पहला पार्ट क्या है, 25 सेकेंड तक, 25 सेकेंड तक दूरी तथा विस्थापन ज्ञात कीजिए। ये आपके सामने एक क्षेत्रफल दिया गया है, ओके, और 25 सेकेंड तक आपको दूरी तथा विस्थापन ज्ञात करना है। ये थोड़ा सा इसका हिस्सा कट गया है शायद, तो ओके, ये थोड़ा सा हिस्सा इसका कट गया है, एक मिनट, थोड़ा सा चलो मैं ही ड्रॉ कर देता हूँ, कोई नहीं, कोई बात नहीं है, कट गया है तो मैं उसको ड्रॉ कर देता हूँ। ये देखिए, ये कुछ ऐसा था, यहाँ से ये लाइन आ रही थी और यहाँ से ये ग्राफ किया हुआ था, बस बिल्कुल सही है क्वेश्चन। कह रहा पच्चीस सेकंड तक दूरी तथा विस्थापन ज्ञात करो। ओके, ये यहाँ पर कितना है, ये आपके पास दिया है पाँच मीटर पर सेकेंड। यस, अब देखिए 25 सेकंड तक दूरी भी निकालना, विस्थापन, तो 25 सेकंड देखो ये पाँच सेकंड है, ये 10 सेकंड है, ये 20 सेकंड है और ये 25 सेकंड है। तो पहले आपको दूरी निकालना है और फिर विस्थापन निकालना है। तो चलिए दूरी निकालते हैं। यहाँ तक का क्षेत्रफल मैंने कितना ले लिया, A one, A two, A three, A four, और चारों क्षेत्रफल को हमको जोड़ना है। तो ये देखिए ग्राफ से हमारे पास चारों क्षेत्रफल मैं जोड़ूंगा। देखिए पहला क्षेत्रफल कितना आएगा हमारे पास में, <clears throat> पहला क्षेत्रफल जो हमारे पास में आएगा A one, A two, A three, A four, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम अलग-अलग क्षेत्रफल निकाल देते हैं आपके लिए, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हम आ, जोड़ते हैं इसको, दूरियों को निकालने के लिए हम क्या करते हैं। चलो मैं थोड़ा सॉल्व कर देता हूँ, शायद यहाँ पर शायद इरेजर वगैरह चला दिया होगा मैंने तो डिलीट हो गया पुराना वाला पोर्शन। तो नए वाले पोर्शन को देखने के लिए आ जाओ। देखो ए वन कैसे करते हैं, ए वन इक्वल टू होता है लंबाई एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। ओके, तो एक बटे दो, एक बटे दो, आधार कितना है पाँच है, ऊंचाई कितनी है पाँच, यानी कि यहाँ तक का एरिया कितना आ गया पच्चीस बटे दो, तो पच्चीस बटे दो। तो पहला वाला जो ए वन का एरिया है, ये वाला एरिया, इस वाले को मैं लिख रहा हूँ कितना twenty five by two plus, ये सिंपल है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई भी पाँच है चौड़ाई भी पाँच है, तो ये कितना हो गया पच्चीस हो गया। प्लस ए थ्री वाला एरिया में समलंब चतुर्भुज है तो निकालते हैं एक बटे दो, समांतर भुजाओं का योग, एक भुजा है दस, एक भुजा है पाँच, तो दस प्लस पाँच इंटू दोनों के बीच की दूरी कितनी है दस है, तो एक बटे दो ये हो गया पंद्रह और ये हो गया कितना दस, काट दिया इससे आपने दो से पाँच बार, तो पंद्रह गुणे पाँच कितना हो गया पचहत्तर हो गया है। तीसरा वाला पार्ट इस वाला चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालिए, तो ए फोर का एरिया कितना आ जाएगा अपने पास में, ए फोर का एरिया आ जाएगा ए फोर बराबर एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, आधार पाँच है, ऊंचाई कितनी है दस है, तो ये फिर से कट गया तो कितना आ गया पच्चीस हो गया, प्लस पच्चीस। ओके, अब यहाँ तक का टोटल क्षेत्रफल आप निकाल लीजिए, यहाँ तक का जो है टोटल क्षेत्रफल आपको निकालना है, क्योंकि हमें क्या बोला है 25 सेकंड तक की चली गई विस्थापन और दूरी, तो यहाँ पर विस्थापन भी वही निकलेगा और दूरी भी वही निकलेगी, क्योंकि देखिए इसलिए दूरी सेम निकलेगी विस्थापन क्यों, क्योंकि सारा क्षेत्रफल ऊपर की तरफ है, नीचे कोई क्षेत्रफल गया ही नहीं है। तो 50, 25 और 25 कितना हो गया 125 और साढ़े बारह, एक सौ पच्चीस प्लस बारह पॉइंट पाँच मतलब कितना हो गया एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच मीटर। ये आ गई आपकी 25 सेकंड तक की दूरी, ठीक है ना। अब चलिए जो हमें अगला क्वेश्चन लिखिए इस पर। अगला क्वेश्चन क्या है, 35 सेकंड तक, ओके, एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच, ये देखिए ये मैंने यहाँ भी किया हुआ है, एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच यहाँ तक का क्षेत्रफल आया हुआ था, बिल्कुल अभी निकाल दिया हमने। अब इसके बाद है कि हमको ज्ञात करना है 35 सेकंड में कुल चली गई दूरी। ये देखिए यहाँ पर सॉल्व किया मैंने, 35 सेकंड में चली गई कुल दूरी और 35 सेकंड में हुआ विस्थापन, मतलब शुरू से लेकर के एंड तक, यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक का कुल दूरी और विस्थापन। तो देखिए यहाँ तक का तो हमने फाइंड कर लिया है, पूरे की पूरी दूरी भी फाइंड कर ली, विस्थापन भी फाइंड कर ली है। अब जो ये वाला जो पार्ट है नीचे वाला, हमें इस पर कार्यवाही करनी है। तो इसका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, ये तो त्रिभुज है ना, और त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, तो ये है एक बटे दो, आधार कितना है दस और ऊंचाई भी कितनी है दस है, तो काट दीजिए, दस से कितने बार चला गया, पाँच बार चला गया, और आंसर कितना आ गया पचास। मतलब ये जो क्षेत्रफल है इसका एरिया कितना हो रहा है पचास है, और क्योंकि ये नेगेटिव तरफ है तो अब अगर आपको विस्थापन निकालना है तो माइनस करना पड़ेगा, बट दूरी निकालनी है तो प्लस करना पड़ेगा। तो चलिए कुल चली गई दूरी 35 सेकंड में, देखिए अगर आप बात करते हैं दूरी की तो आपके पास कितना था एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच, दूरी में 50 ऐड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा एक सौ सतासी दशमलव पाँच मीटर। और यदि विस्थापन की बात करेंगे तो एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच में 50 माइनस कर देंगे, जो भी आंसर होगा आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है ना। अब हम निकालते हैं त्वरण। त्वरण देखिए अलग अलग बिंदुओं पर त्वरण मांगा गया है। सबसे पहला त्वरण हमसे t equal to two second, तो टू सेकेंड यहाँ कहीं पर होगा, t equal to two second यहाँ पर कहीं पर होगा। तो ये देखिए एक समान त्वरण आपको यहाँ से मिलेगा, तो कैसे मिलेगा देखिए a equal to delta v by delta t कर दीजिए, तो ये आपके पास आ गया त्वरण यहाँ का। सात सेकेंड पर त्वरण क्या मिलेगा, यहाँ पे कांस्टेंट है तो जीरो मिल जाएगा, क्योंकि मोशन में वेलोसिटी फिक्स है, बदल नहीं रही है। अगला पंद्रह सेकेंड पर जो आपको त्वरण मिलेगा वो कहाँ पर मिलेगा, पंद्रह सेकेंड वाला त्वरण आपको इस बिंदु पर मिलेगा, तो फिर से delta v by delta t कर लीजिए और पंद्रह सेकेंड पर त्वरण आप निकाल लीजिए। पच्चीस सेकेंड वाला त्वरण आपको कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा, किस चीज़ से मिलेगा, ये वाले फंक्शन से मिलेगा, ओके।
तो फिर से ये क्या मिल रहा है, देखो वैसे देखने में समझ में आ रहा है एक समान मंदन है, एक समान मंदन है, तो आपके पास delta V by delta T का यूज़ करके फिर से आप कहाँ से कहाँ तक चलेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक आप delta V by delta T का इस्तेमाल कर लीजिए, तो minus two metre per second square. और फिर इसके बाद t equal to thirty two, thirty two second यहाँ कहीं पर होगा, तो आपको इस बिंदु पर आपको क्या निकालना है, त्वरण निकालना है। आपको इस बिंदु पर त्वरण निकालना है। कैसे निकालेंगे, वही यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक समान त्वरण चल रहा है, मंदन त्वरण हो रहा है, तो delta V upon delta T, final minus initial, okay. तो final velocity zero, initial velocity minus ten, okay, upon में फाइव सेकेंड यहाँ से यहाँ तक का जो गैप है कितना है, एक मिनट एक मिनट, हाँ यहाँ से यहाँ तक है, सॉरी, तो यहाँ से यहाँ तक का गैप कितने सेकंड है, पाँच सेकंड है, तो इसको यूज़ कर लीजिए तो आंसर आ जाए कितना, two metre per second square, two metre per second square इसका आंसर आ चुका है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो आई होप कि आपको ये सारा का सारा जो प्रश्न मैंने यहाँ पे करवाए हैं समझ में आ गए होंगे। बहुत ही ईजी प्रश्न है। देखिए आपको जिस बिंदु पर त्वरण निकालना है उससे संबंधित आप पॉइंट को देखिए कि किस कहाँ पर वो लाई कर रहा है, किन दो पॉइंट के बीच में लाई कर रहा है। और अगर सीधी रेखा गई ही है तो हर बिंदु पर त्वरण समान होता है, एक समान त्वरण होता है वीटी ग्राफ में, है ना। तो आप सीधे सीधे स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट को लेकर के औसत त्वरण निकाल लीजिए, <clears throat> D V by D T, वही आपका त्वरण निकलेगा। पूरे बिंदु पर एक ही त्वरण काम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि if t equal to alpha x square plus beta x है तो आपको बताना है कि acceleration क्या होगा। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ओके, चार ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं। If t equal to alpha x square plus beta x तो ए की वैल्यू क्या होगी। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपको एक्सेलरेशन जो होता है आप जानते हैं d v by D T होता है, तो डी एक्स यहाँ दे दो, नीचे डी एक्स ऊपर दे दो, तो क्या बन गया, a is equal to d x by D T को हम क्या लिखते हैं, v, तो एज we आगे आ जाएगा और v d v by d x, d v by d x. तो हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, हमें यहाँ से निकालना पड़ेगा, यहाँ से हमें क्योंकि acceleration चाहिए तो यही फॉर्मूला लगेगा। तो सबसे पहले हमें v निकालना पड़ेगा। तो v के लिए हम क्या करेंगे, ये हमारे पास t दिया है तो t को हम dt by D x कर देंगे और जब आंसर आ जाएगा तो उसको हम dx by D t कर देंगे, तो dx by D t हमारे पास क्या आ जाएगा, v आ जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम करते हैं सॉल्व इसको। <clears throat> चलिए t is equal to alpha x square plus beta x है, तो d t by D x क्या हो जाएगा, velocity is equal to d by d x of alpha x square plus beta x, तो कितना हो गया two a x plus beta. तो v is equal to कितना हो जाएगा इसका reciprocal one upon two a x plus beta. Okay, अब now acceleration is equal to कितना होता है, v d v by d x, तो v तो v है, अब d by d x v की जगह कितनी वैल्यू रख दी, one upon two alpha x plus beta, इसको डिफरेंशिएट कर दिया तो v into minus one upon two alpha x plus beta square और टू अल्फा प्लस जीरो, ये हो गया। सो आंसर कितना आ गया, माइनस we और one upon two alpha x plus beta square into two alpha, सो करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे आंसर आ जाएगा minus v into v square into two alpha, क्योंकि ये देखिए v आपके पास क्या है, v आपके पास है one upon two alpha x plus beta, v आपके पास में है one upon two alpha x plus beta, तो ये जो बन जाएगा आपके पास में क्या बन जाएगा, ये v का स्क्वायर बन जाएगा। तो आंसर कितना आ गया, माइनस टू अल्फा we का क्यूब। चलिए अब लास्ट टॉपिक है आज की क्लास का, लास्ट क्लास का टॉपिक है त्वरण समय ग्राफ, यानी कि A T graph, acceleration time graph. तो अगर आप एक एक्सेस में एक्सेलेरेशन ले लें, दूसरे एक्सेलेरेशन में, दूसरे एक्सेस में टाइम ले लें, तो वो आपका क्या कहलाता है, ये आपका ए टी ग्राफ कहलाता है। अब इसकी प्रॉपर्टी देखिए कि ए टी ग्राफ का जो क्षेत्रफल होता है, जो एरिया होता है, ए टी ग्राफ का जो एरिया होता है, वो आपको क्या देता है, वो आपको चेंज इन वेलोसिटी प्रोवाइड करता है। That is equals to delta V आपको ये प्रोवाइड करेगा। ओके, चेंज इन वेलोसिटी है ना, वेग में परिवर्तन आपको देगा ये। तो देखिए कैसे काम करेगा ये, A equal to D V by D T, तो A D T equal to D V हो गया, इसका समाकलन कर दीजिए, A D T is equal to D V, V one से लेके वी टू तक, तो A D T is equals to कितना हो जाएगा, V two minus V one, ऐसे को हम लिख सकते हैं A D T is equal to delta V. Okay, मतलब कि त्वरण समय ग्राफ का क्षेत्रफल, ऐसे लिख लो, त्वरण समय ग्राफ का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या देगा आपको, वो देगा आपको वेग में परिवर्तन। क्या देगा आपको, वेग में परिवर्तन प्रदान करेगा। तो त्वरण समय ग्राफ का जो क्षेत्रफल होगा वो आपको वेग में परिवर्तन प्रदान करेगा। ओके डन। तो आज की क्लास यहीं पर हमारी फिनिश होती है। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. धन्यवाद।